एक उत्र एकिन स्थेरा इस नाममें में को है स्ट्रेकर चार्ट स्थेमर्व नगेटिउँ 304 यहां पर स्ट्रीगे से यहां पर्पलस क्यों है यालो यहां पर्लस हित्व नालिखूँ इस तशी कि एक्सी अपर charges की value negative भी हुई, तो हम देख लेंगे, अब इनके बीच में कुछ forces लगते हैं, forces लगेंगे, let's say इसके उपर इस दिशा में कुछ force लगा है, इसके उपर भी इस दिशा में कुछ force लगेगा, equal and opposite force लगता है, तो इस तरीके से f यहां लगेगा, f यहां लगेगा, magnitude same होगा, direction opposite ह mathematically इसको कैसे लिखा जाता है, इसको ऐसे लिखा जाता है, f of 1, 2, force on 1 because of 2, will be equal to minus of force on 2 because of 1, इस तरीके से हमने लेग दिया, वैसे लिखने का तरीका है, वैसे तो हम हमेशा अक्सर ऐसे जब भी question solve करेंगे, direction इस तरीके से sense लेकर के करेंगे, और tight up बात आती ही, force का magnitude कितना है, बहुत ही simple सा formula है, law of gravitation की तरह, अगर इन दोनों के बीच का distance है, r, तो हमाया पास यह जो force का magnitude है, वह जाता है, k, q1, q2 divided by r square, बहुत ही simple सी चीज़ है, यहाँ पर k को ही एक और तरीके से लिखा जाता है, देखो, c को लिखने का एक और तरीका होता है, 1 upon 4 by epsilon 0, फिर से वही q1, q2 upon r square, इस तरीके से हम force का magnitude बता कर सकते है, यहाँ पर हमाया पास k की जो value होती है, वही 1 upon 4 by epsilon 0 की value हो जाती है, और इसकी value होती है, बहुत ही simple है, 9 into 10 raise to 9, अच्छा, यह value आईगी क्या, न्यूटन, न्यूटन तो force की value न्यूटन में होती है, तो यहाँ न्यूटन होना इस तरीके से हम इसकी unit लगा देंगे, और यहाँ पर और एक चीज मुझे दिखाई दे रहे है, एक equation इस तरीके से, इसमें अगर मुझे epsilon 0 की value पता करनी है, epsilon 0 की उपर ले जाओ, इनको नीचे लियाओ, तो हमारे पास यहाँ से epsilon 0 की value होती है, 8.85 multiplied by 10 raise to power minus 12, यहाँ जाता ह है, यह नीचे चला जाता है, यह उपर चला जाता है, इस तरीके से महाँ पास कुछ values हो जाती है, सारी values यह आपको याद रखनी होंगी, अच्छा, यह जो formula है, this is only for point masses, जैसे कि हमने यहाँ पर point masses को बना रखा है, इसका कोई derivation नहीं है, observation based हो गया हमारे लिए, यह एक conservative and central force होती है, तो इनको कुछ-कुछ लिखना शुरू कर देते हैं, हमाँ पास for point charges, this is conservative and central force, इन सब चीज़ों का हमें जादा use नहीं होगा, conservative से बस हमें use हो जाता है, इसकी कारण potential energy आने वाली है, ठीक है, अच्छा, हमाँ पास कई बार ऐसा होगा, अगर हम इस sphere के बाहर की side है, तो हम इस sphere के ऊपर अगर मान लो Q charge है, हम ऐसी treat करते हैं, इस sphere के बाहर होते हैं, तो यह पूरा का पूरा charge इसके center पर इस तरीके से concentrated है, ठीक है, इसको proof किया जा सकता है, लेकिन इसके proof में हम जाएंगे नहीं, तो अब this is equivalent to point charge, जिसके ऊपर य we are outside the sphere, बहुत ही simple सी चीज है, इसको भी बहुत सारे examples में भी हम देखने वाले हैं, यहां लिख देते हैं, these spheres can be assumed point charges assumed as point charges outside the sphere, यह हो गया हमाई पास coulum's law, अब coulum's law में किस तरीके की सवाल पूछा आते हैं, दो अलग-अलग forces की हमें value दे दी जाएगी, sorry charges की value दे दी जाएगी, ऐसे भी बोल दिया जा सकता है, थोड़ा सा charge, एक point से थोड़ा सा charge निकालके दूसरे में लगा दिया बताओ, force की updated value क्या है, अच्छे force एक vector quantity होती है, अगर हमाई पास दो तीन charges रखे हुएं, मानलो य ऐसे इन दोनों के कारण कुछ force लगता है, तो वो इसकी उपर लग जाता है, ऐसे, इन दोनों के कारण कुछ force लगता है, तो मानलो वो इसकी उपर लग जाता है, ऐसे, और इन दोनों के कारण कुछ force लगता है, तो वो इस पर लग जाता है, कुछ इस तरीके से, हमारे पास जो टोटल फोर्स होएगा है इनको मैं बुनाम दे देता हूं इस विल बी F1, इस विल बी F2, इस विल बी F3 हम बोल देंगे भई हमाँ पस फोर्स तो वेक्टर होता है तो F net की जो वैल्यू आने वाली है वो वेक्टर सम हो जाएगा F1, प्लस F2, प्लस F3, इस तरीके से अब उसकी वैल्यू निकाल सकते हो इसका यूस कहा होता है, बहुत सारे जोमेटरी बेस्ट इस तरीके से क्वेश्चन आते है स्केर है, उसके चारों पॉइंट्स पर हमाँ पस पॉजिटिव Q, पॉजिटिव Q, पॉजिटिव Q इस तरीके से चार्ज रखा हुआ है तो बताओ इस वाले चार्ज के उपर कितना फोर्स लग रहा होगा तो देखो एक फोर्स लगेगा ऐसे में रिपल्शन का एक force यह वाला लगाएगा, ऐसे repulsion का एक force यहां से लगेगा, ऐसे repulsion का तीन forces हमारे पास आजाएंगे तीनों का जो vector sum होगा, वो कहीं इधर ही आता है वो हमारे पास finally हमारा answer हो जाएगा इस तरी की चीज़े हमें करने ही होती है अब इस पर बेस्ट questions देखना शुरू करते हैं तो पॉइंट चार्ज़ेज एंड बी हाविंग चार्ज़ेज प्लस क्यू एंड माइनस क्यू रिप्स रिस्पेक्टिवली अर प्लेज एट सर्टें डिस्टेंस अपार्ट प्लस क्यू यहां पर है मिरे पास माइनस क्यू इस तरी के से इन दोने के बीच का कुछ डिस्टेंस होगा लेट से वह वाल्यू है पहली बात बता इन दोने के बीच में फोर्स अट्राक्शन का लगेगा रिपल्चन का ओपोजिट नेचर के चार्ज में पॉजिटिव एक आर स्कूर दोनों चार्ज इसका मैगनिटूड सेम है ओपोजिट नेचर के हैं तो हमने अल्रेडी डिरेक्शन यहां पर मेंचिन कर दिया है कि अट्रेक्शन का फोर्स लग रहा है हमें यहां पर प्लस माइनस प्लस माइनस करने की ज़रूरत नहीं है अब देखो इफ 25 पर फाइनली कितना हो जाता है इग्जैक्ट सेम क्वेश्चन हमने ग्राविटेशन में भी किया था वहां पर मास हुआ करते थे मासस को ट्रांसफर कर दिया था सेम चीज़ इलेक्ट्र स्टाटिक में भी होते है क्योंकि फॉर्मूला फोर्स का एकदम सेम है वीडियो को पॉस वीडियो करते हैं कैसे इग्जैक्ट सेम चीज़ हमने गरी थी ग्राविटेशन में वहां पर हमाँ पास यहां पर मास था मास एक से मास दूसरे में ट्रांसफर करते हैं हमा पास अपडेटेड मास आ जाते हैं जैसे यहां से अभी हमने कुछ क्यू बाई फोर इस तरफ भे में ध्यान रखना है ग्राविटेशन में मास सिर्फ पॉजिटिव होता है यहां पर चार्ज नेगेटिव भी होता है यहां पर जो फाइनली चार्ज आजाएगा वह कितना है पहले था माइनस क्यू फिर उसके बाद हमने एड कर दिया में q by 4 इस तरीके से उसकी वैल्यू माइनस 3q by 4 हो जाती है अब यहां पर हमारे पास जो फोल्स लगेगा लेट्स इसको मैं बोल देता हूं अबडेटेश फोल्स है उसको f-f- इस तरीके से बोल देते हैं f- की हमारे पास वैल्यू आजाती है f- is equal to k divided by distance का square तो यहां आना ही है distance में कोई changes नहीं हुए चार्ज बस change हो गए है चार्ज की value हो जाएगी में पास 3q divided by 4 multiplied by 3q divided by 4 यहां पर मैं चार्ज में sign नहीं लगा रहा हूं क्योंकि मैंने already sign के हिसाब से force का direction mention कर दिया है और force को यह positive negative करने की कोई ज़रूरत नहीं है यहां से मैं आपास देखो फिर स q square upon r square क्या था देखो यही value तो f के बराबर थी तो मैं इसको लिख सकता हूं this is also equal to 9 divided by 16 of f तो हमाया पास answer b correct answer हो जाता है अगर यह positive negative का charge में आप गलती कर दोगे तो आप answer गलत आ जाएगा two pith balls carrying equal charges are suspended from a common point by string of equal length तो मैं पास ही जो strings है उनकी length equal है the equilibrium separation between them is our हमाया पास न दुनों के बीच में separation है ठीक है now the strings are rigidly clamped at half the height अब यह important चीज़ है यहां पर देखो क्या लेका at half the height हमें एक तरीका तो यह था है कि रसी का midpoint है उसको मैं यहां लाता है इस रसी का midpoint और उसको यहां लाता है दोनों को बांद देता है यहां पर यह मेरे पास बज़ती है y divided by 2 इस तरीके से अब बदाओ नया equilibrium जो distance है नया equilibrium separation जिसकी value obviously r नहीं हो सकती है तो इसको मैं लिख दूँगा यहां पर r dash r dash की value कितनी होने वाली है तो यहां पर देखो हमारे पास इनके उपर charge change नहीं होगा इनके बीच का distance change होने वाला है इनके उपर और कौन से force लग रहे होंगा नीचे लगा होगा mg इस तरफ लगा होगा tension T इस तरफ लगा होगा repulsion electrostatic repulsion का force F सेम चीज यहां होग होगी यहां पर भी लगी होगी tension T यहां पर भी लगा होगा mg तो यह equilibrium में है यानि इन तीनों का sum हमारे पास बराबर आ रहा है बहुत अच्छे सवाल है सेम चीज आपको यहां पर repeat करनी होगी वीडियो को pause करें question को solve करें इसका correct answer है ए कैसे आया? solve करते हैं तो देखो यहां पर हमें करना क्या है? पहले forces डॉट कर लेते हैं यहां पर इनके बीच में पहली बाद तो कुछ repulsion का force लग रहा होगा इस तरीके से यहां पर फिर से इनके बीच में कुछ repulsion का इस तरीके से force लग रहा होगा repulsion का force अलग-अलग हो जाएगा क्योंकि इन दोनों के बीच का distance अब बदल चुका है ठीक है अच्छे वो repulsion का force कितना होगा इसको हम कैसे पता कर सकते हैं देखो इनका electrostatic force भले ही बदलता है इसका एक mg होने वाला है हमारे पास ये वाले y की value है तो मैं बोल सकता हूँ भाई ये वाला हमारे पास r by 2 हो जाता है ये y हो जाता है यहाँ पर ये r dash by 2 होगा ये y by 2 है तो हमारे पास एक है यहाँ पर angle important सा बनता हो दिखाई देरा है अगर मैं इसकी बात करूँगी ये angle theta है और ये वाला angle theta dash है इन theta के बारे में हम कुछ बात कर सकते है जैसे अगर ये वाला angle theta है और यहाँ पर हमारे पास tension लग रही है तो मैं लिख सकता हूँ tension का cos theta tension का cos theta will be equal to t cos theta will be equal to जो हमारे पास electrostatic force लगने वाला है उसकी value कितनी हो जाएगी k q square divided by r का square tension का जो sin theta हो जाएगा जो उपर की तरफ यहाँ पर लग रहा होगा इस तरीके से यह हो जाएगा t sin theta इसकी value जाएगा t sin theta is equal to mg अगर मैं इन दोनों को divide कर दूँ तो देखो मेरे पास क्या चीज़ गाती है tan theta की यहाँ से value हो जाती है tan theta is equal to mg divided by k q square divided by r square यहाँ पर दोनों ही cases में अगर हम बात करें तो theta की value change हो रही है mass change नहीं हो रहा g chain नहीं हो रहा, k chain नहीं हो रहा, q chain नहीं हो रहा r की value change हो रही है यहाँ पर हम एक और चीज़ देखते हैं कि मैं लिख सकता हूँ tan theta is proportional to r square इस तरीके से मैं लिख सकता हूँ अब यहाँ पर देखो tan theta को इस triangle में भी हम कुछ देख सकते हैं इसकी value होती है, अभी के लिए मैं इस चीज़ को बोल देता हूँ, यह मेरे पास मानलो height h है, height h यानि जहाँ पर यह रस्ती जाके बन दिया है अभी दिर पास height h हमारे पास यह हो जाएगी अभी के लिए हमारे पास height h यह है तो इससे लिखा जा सकता है h divided by r by 2 10 theta की value क्या हो गई h divided by r by 2 will be equal to mg upon k q square into r square r square उपर चला गया यहाँ से मुझे एक चीज़ बता चल जाती है h comes out to be proportional to r cube इस तरीके से हम देख सकते है देखो यह r by 2 का r भी इदर चला जाएगा h is proportional to r cube हमें देखने को मिलता है फिर हमने किया गया है यह relation आ गया है उसके बाद मुझे solution मिल जाएगा हमने h की value में change कर दिया है h की value पहले y थी बाद में y by 2 हो गई है उसके जब से मैं आपास r की अलग-अलग values देखने को मिलेगी तो यहां से मैं लिख सकता हूँ y upon y by 2 will be equal to r upon r dash का इस तरीके से q और राइट यहां से y से y इस तरीके से कट जाता है हमारे पास value हो जाती है 2 is equal to r divided by r dash की power इस तरीके से 3 यहां से मुझे r dash की value पता करनी है तो इसके लिए मैं कर दूँगा 2 का cube root हम ले लेंगे इस तरीके से 3 तो यह आ जाता है मेरे पास r divided by r dash यह फिर मैं लिख सकता हूँ radius r dash जो हमें बात में पता चाहिए radius नहीं है इस r dash इसकी जो value आ जाती है this will be equal to r upon 2 का cube root which is option 8 तो बहुत ही अच्छा सवाल था हमें relation निकालना था भाई कि यह वाला जो r होता है और यह जो height होती है इसके बीच में relation क्या है तो हमने tension का इस्तिमाल किया हमने एक angle लेका theta t cos theta को हमने sequence कर दिया जो हमाँ पास force लग रहा था t sin theta को हमने mg से equate कर दिया दूनों को divide किया तो tan theta की value मेरे पास कुछ आ जाती है जो कि r का function है यहाँ पर देखो mass, gravity, k, q सब कुछ same रहने वाला है पिर हमने also यह देखा कि tan theta triangle में इस h divided by r से भी निकाला जा सकता है तो हमने वही value यहाँ पर रख दे यहाँ से हम देखते हैं कि h proportional to r q बाजाता है क्योंकि बाकी सब कुछ constant है हमने पास दो अलग-अलग value of h है जैसे कि y and y by 2 के हिसाब r की भी दो अलग-अलग values हो चकती है यहाँ से मैं r' की value इस तरीके से मिल जाती है, बहुत अच्छा है 2 identical charge spheres suspended from a common point by two muscler strings of length L are initially at distance D D is much much larger than L यह हमें दिया है तो साथ के साथ हम डाइग्राम बनाते चलेंगे थोड़ा interesting से सवाल है हमाया पास D की value क्या है यह हमाया पास length है common point L initially at a distance D हमाया पास इन दोनों के बीच का distance है D और यह length L इस तरीके से हमें दी हुई है यह इनके बीच में जो D का distance है वो क्यों है? इनका mutually कुछ repulsion हो रहा है तो हमाया पास यहाँ पर इस तरीके से स्क्यूपर कुछ ऐसे force लग रहा होगा इसके उपर कुछ इस तरीके से force लग रहा होगा इसके कारण हमाया पास यहां पर repulsion देखने को मिलता है the charges begin to leak from both the spheres at a constant rate छीक है as a result the spheres approach each other with a velocity v then v varies as a function of the distance x between the spheres तो यहाँ पर x कहां आगे? D था D की जागे I think x रहा होगा तो आप D की value D लिखो या x लिखो question में थोड़ा से यहाँ पर confusion होगा this is x मान लो तो पहले समझते है question में हो क्या रहा है इनके बीच में कुछ यहाँ पर force लग रहा होगा repulsion का तो इस तरीके से यह लोग maintain थे कुछ distance रहता है क्योंकि यहाँ पर नीचे mg लग रहा होगा यहाँ पर tension लग रही होगा कुछ इस तरीके से equilibrium हमाने पास आ जाता है फिर क्या होता है? फिर हमारे पास इनका charge का leak होना शुरू हो जाता है leak हो रहा है अनलब कहीं गया हो उड़ गया हवा में ठीक है अउड रहा है हवा में गयाउब नहीं हो जा रहे कहीं तो जा रहे ट्रांसफर हो रहे कोई बात नहीं, leak हो जाता है इस तरीके से अब leak हो जाएगा तो यह repulsion का force कम हो जाएगा, repulsion का force कम हो जाएगा, नीचे mg तो लग रहा था, तो वो ऐसे अलग-अलग क्यों रहेंगे, वो साथ में आ जाएगे, अब यहाँ पर बूला जा रहा है कि भाई, अगर वो साथ में आ रहे हैं, तो आप यह मानो कि यह straight line में चार्ज begins to leak at a constant rate, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब अगर इसमें चार्ज था क्यूँ, इसमें भी चार्ज होगा क्यूँ, चार्ज begins to leak, मतलब वो कम होता जा रहा है, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ by dq by dt, यह क्या हो गया, समय के साथ चार्ज के बदलने की rate, यह एक negative constant होने वाला है, यह मैंने आपको एक hint दे दी, अब वीडियो को pause करो, question को solve करने की कोशिश करो, इसका correct answer है c, बहुत ही simple यह सवाल है, देखो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप फिर से इस तरीके से assume करेंगे, मानलो हमाँ पास कोई एक angle को हम ले ले लेते हैं, theta, let's say मैंने इसको ले लिया, angle यह theta है इस तरीके से, तो हमारे पास जो भी charge था, उसका FBD डाइग्राम अगर मैं बनाने जाओं, तो देखो, यहाँ पर पहले तो मैं फिर से angle इस तरीके से, यह वाला angle theta बना दूँगा, अच्छा, वो angle theta है, तो यह वाला angle भी theta हो जाएगा, इसके पर कौन-कौन से forces लग रहे थे, इस तरफ लग रहा होगा, repulsion का force, इस दिशा में लग रहा होगा, हमाँ पास एक tension T का force, और नीचे की तरफ लग रहा होगा, इस पर mg का force, अच्छा, tension के दो component हो जाएगे, T cos theta दर जाजाएगा, T sin theta दर जाजाएगा, चलो लिख देते हैं भई, क्या लिखेंगे, हम T sin theta is equal to F, force की value कितनी है, के Q square divided by, distance कितना है यहाँ पर, X, तो X का square यहाँ कर देंगे, equation number 1, दूसरी equation मेरे पास कहाँ से आजाएगी, y direction में balance करेंगे, तो हमाँ पास दर जाता है, T का cos theta is equal to mg, this is equation number 2, हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें tan theta की value चाहिए, tan theta की value क्यों चाहिए, क्योंकि ना मुझे t चाहिए, ना मुझे theta चाहिए, पर tan theta को मैं eliminate कर पाऊँगा, क्योंकि यहाँ ही पे tan theta को लिखने का और एक तरीका है, tan theta को यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ, approximately equal to sin theta, वो आजाएगा मैं पास l into x by 2 upon l, इस तरीके से अभी देखते हूँ इसको कैसे, तो यहाँ पर दोनों को divide कर देते हैं पहले, यहाँ से मुझे मिल जाता है tan theta, इसकी value कितनी आजाती है, यह आजाता है कि q square upon x square mg, हमारे पास tan theta की value आ गए, अब देखो यहाँ पर कुछ है, हमें यह value दे हुई है कि d is much-much lesser than l, यानि कि हम बोल सकते हैं theta की value बहुत छोटी होगी, theta की value छोटी होगी तो tan theta को approximately equal to sin theta में कर सकता हूँ, करना ही पड़ेगा, इसलिए नो नो यह चीज़ दे है, और जैसी मैं इसको approximately equal to sin theta कर देता हूँ, देखो यह यहाँ पर इस वाले triangle में बताओ मज़े sin theta की value कितनी हो जाती है, वो हो जाती है, total x था तो यह हो जाता है मेरे पास x by 2 और यह है l, इसकी जो value हो जाएगी, मैं लिख सकता हूँ, q square is equal to, ध्यान से देखना है, इसकी value हो जाती है, mg x का q divided by 2 l k, यहाँ से x square उस तरफ चला गया, denominator में 2 l हो जाएगा, 2 नीचे आजाएगा, k की value भी नीचे आजाएगी, mg भी उपर चला जाएगा, यह हमाँ पास कुछ relation आजाता है, इसको हमें differentiate करना पड़ेगा, इसको ऐसे कैसे differentiate अभी नहीं करेंगे, हम इसको लिख देंगे भाई, यहाँ से मैं लिख देता हूँ, q is equal to, some constant आजाएगा, वो mg upon 2 l k, इसका कुछ under root आजाएगा, इसकी कुछ भी value हो सकती है, multiplied by x की power 3 by 2 आजाता है, छीक, इसको कर दो differentiate, बाकी सारा का सारा तो हमाँ आपास constant रहने वाला है, इसकी कुछ तो value आजाएगी, ऐसे ही लिख देता हूँ, मैं अभी इसकी value भाई, mg upon 2 l k, कुछ भी यह value है, इसकी value में कोई change नहीं होने वाला है, constant है यहाँ x ही power 3 by 2, इसको differentiate करो, यह जो 3 by 2 है वो आगे आजाता हमाँ यहाँ पर आजाएगा 3 by 2 इस तरीके से, multiplied by x raise to power, अब 3 by 2 minus 1 करेंगे तो वह बस्ता हमाँ आपास 1 by 2, dq upon dt की value हाजाती है, x raise to power 1 by 2 multiplied by dx upon dt, अब मुझे बतावा, यहाँ पर कुछ हमाँ पास इस तरीके से values आजाती है, हम से क्या पूछा था, यहाँ पर यह minus नहीं है, this is multiplication, हम से पूछा है, velocity बताओ, velocity किस चीज़ के proportional यहाँ दिखाए दे रहे है, देखो, हमें बता दिया, dq by dt, यह constant term है, हमें बता दिया, हमें तो यह पता ही है, यह constant आ रहा है, सब कुछ constant है, क्या है, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, dx by dt हैना, यहाँ से मुझे पता चल जाता है dx upon dt is proportional to x raise to power minus 1 by 2, इस तरीके से, क्योंकि बाकी सब कुछ यहाँ पर constant है, constant, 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 सब कुछ constant, यह दूसी तरफ जाएगा, तो उसकी power minus 1 by 2 हो जाएगी, और मैं अपा सांसा जाएगा, भाई, velocity जो है, जो कि dx upon dt है, will be proportional to x raise to power minus 1 by 2, and c becomes a correct answer, फोड़ा, अच्छा सवाल था, आने के चांसे कम है, पर यह पीवाई क्यू ही है, तो पूछा तो जा चुका है, हम तयार हैंगे, अच्छाज Q is placed at the center of a line joining two equal charges, capital Q, the system of the three charges will be in the equilibrium if small q is equal to, अच्छा सवाल है, और ऐसे सवाल बहुत बहुत ही अच्छा सवाल है, और ऐसे सवाल बहुत पार पूछे जा चुके है, इसमें slight variation करके, तो यहाँ पर हमाया पास क्या है, दो charges हैं, जिनको capital Q बोला गया इस तरीके से, all right, इनके बीचो बीच हमने यहाँ पर रख दिया है, इस तरीके से, small q, the system of three charges will be in equilibrium, इसका क्या मतलब है, देखो इसको एकदम बीचो बीच रखा ह है यहाँ पर, तो अगर यह दोनों, तीनों सब same nature के भी होते हैं, और अगर इनको मैं fixed कर देता है, यह वाले charges हमारे fix same move नहीं कर सकते हैं, तो एक इसको इधर repel करता है, दूसरा इसको इधर repel करता है, यह तो हमेशा cancel out हो जाते, तो यह हमेशा system equilibrium में रहता, लेकिन यहाँ यहाँ पर बात क्या है, कि इनको भी यहाँ fix करके रखा हुआ नहीं है, ऐसा कहीं नहीं लिखाए कि they are fixed, इसका मतलब सब कुछ equilibrium में, सब कुछ equilibrium में, यानि अगर इसके उपर net forces देखें तो वो भी 0 आने चाहिए, इसके उपर net forces कैसे देखेंगे, क्योंकि यह दोनों plus q, मत तो इस वाले को भी उतना ही अट्राक करेगा, तो हो सकता ये भी हमारे equilibrium में आ जाए, ये वाला तो symmetry के कारण हमेशा ही equilibrium में आने वाला, अगर ये distance दोनों बराबर है, तो हमेशा equilibrium में रहेगा, तो basically सब का equilibrium की यहाँ पर जरुरत है, बहुत अच्छे है, इस सवाल हो गया, वीडियो को pause करो, question को solve करो, इसका correct answer है B, और ऐसा होना भी चाहिए, देखो, अगर ये भी positive हो जाया, positive नहीं, अगर ये सारे same nature के हो जाया है, तो फिर सब repel करके भाग जाएंगे एक तरफ, तो हमें एक बात तो पक्की पता चिल जाती है कि इसकी value, nature में इन से opposite होगी, चीज हम समा सकते है, अच्छा, एक बात बताओ, अगर ऐसा हो गया, तो हम कुछ options को तो यहीं के यही reject कर देते हैं, यह positive वाले तो नहीं हो रहे, अब इन दोनों में से कोई एक option होने वाला है, तो देखो, यहाँ पर अब इसको solve कैसे करें, तो मैं काम करता हूँ, इस distance को ले लेता हूँ, यह x था, क्योंकि यह midpoint था, तो यह वाले को भी x होना ही पड़ेगा, मैं देखना चाता हूँ कि इसके उपर दो charges लग रहे हूँ, एक यह attractive लगा रहा होगा, दूसरा वो repel shift लगा रहा होगा, दोनों की value same होने वाली है, तब ही हमाँ पास correct बोलेंगे है equilibrium में आ चुका है, तो किसी भी charge के उपर, अगर मैं बोलूँ कि इसके उपर दो forces लग रहे हैं, let's say इसके उपर लग रहा है F1, तो यह इसने इसको repel कर दिया F1, अगर इसने इसको attract किया है F2, तो इसने इसको भी attract किया होगा F2, और same magnitude यहाँ पर लगा होगा, इस तरीके स F2, F1 की value कितनी हो जाती है, KQ square divided by, देखो इन दोनों के बीच का वो force है, इन दोनों के बीच का तो, दोनों के बीच में distance है 2X, तो यहाँ करेंगे 2X का square, will be equal to, F2 क्या है, इन दोनों के बीच का हमाँ पास force है, तो उसकी value हो जाएगी, KQ और small Q यहाँ पर आ जाएगा, divided by X का square, यहाँ से आप देखते हो, K से K कट जाएगा, AQ से AQ कट जाता है, X square से X square कट जाता है, और हमाँ आपास value हो जाती है, Q is equal to, हमाँ आपास capital Q divided by 4, लेकिन opposite nature का होना जरूरी है, क्यों जरूरी है, क्योंकि हमने यहाँ पर direction इस तरीके से बनाए है, यह opposite nature का था, तब ही attractive force लग रहा था, है ना, तो nature opposite, है ना, nature of charge, यह opposite होना ही पड़ेगा, यह small Q की value है जाती है, यह पस minus Q divided by 4, B becomes our correct answer. Two positive ions, each carrying a charge Q, are separated by a distance d, if F is the force of repulsion between the ions, the number of electrons missing from each ion will be, अब यह बहुत यह अच्छा सवाल हो गया, कुछ भी अच्छा नहीं है, मैंस मैं बोल दिया है कि force की value F है, अगर हमाँ पास दो ions है, इन दोनों के बीच का जो distance है, वो हमें d दिया हुआ है, हमसे पूछ लिया, charge नहीं पूछा इनोंने, इनोंने बता दिया कि इनके बीच में repulsion होगा, क्योंकि सेम आयन है, तो सेम चार्ज होगा इनके पास, तो repulsion का force हमाय पास लगने वाला है, मान लो इनके पास charge था Q, तो इसके पास भी charge होगा, क्योंकि सेम आयन है, बस यहाँ पर quantization का इस्तेमाल कर लिया है, क्योंकि वेज़ जो value होगी, वो plus minus n e के बराबर होने वाली है, यही यहाँ पर trick थी, quantization of charge का इस्तेमाल कर लिया है, charge electron के multiples में होता है, बस यही पूछले ने number of electron missing from each आयन हिस्त तो यानिकी है, positive हमारे पास इस तरीके से ions हो गए, तो हमें बस इस चीज़ कर समाल करना है, वीडियो को pause करो, question को solve करो, correct answer will be C, कैसे, देखो हमारे पास force की value आजाने वाली है के, अब के नहीं लिखूँगा, देखो मैं इसको लिखूँगा, 4 pi epsilon 0 की term में, तो वा जाता है में पास 1 upon 4 pi epsilon 0, multiplied by charge दोनों का कितना है, एक का ne है, दूसरे का भी ne है, इस तरीके से, divided by distance है, इस तरीके से, यहां से मेरे पास value आजाती है, n square is equal to कितना आजाता है, 4 pi epsilon 0, d square capital F, divided by e square, यहां से मैं लिख सकता हूँ, सीधे-सीधे, n की value आजाएगी, तो इसका under root ले लो, कौन सवाला option है, यह हमाया पास, option c is the correct answer, बहुत ही simple सवाल था, quantization को इसमें अच्छे से include कर लिया, यही जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है, बहुत ही प्यारे से, सुन्दर से, colorful से crash course का, जहां पर हमने सारे के सारे 11th और 12 के concepts को cover किया है, with colorful graphics, और वहां पर बहुत सारे PYQs, additional exercises, सब कुछ आपको मिलने वाला है, structure तरीके से पढ़ने के लिए आजाओ, link is in the description, साथ में colorful PDF भी मिल जाएंगी, उनको free में भी download कर सकते हैं, जल्दी download करो, हम मिलेंगे पूरे course में,